नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि एक वक्त, एक ऐसा समय हुआ करता था जब भारत के अंदर कृषि में काम करने वाले जो लेबर फोर्स थी वो बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, लेकिन आज की डेट में कृषि को छोड़कर लोग जा रहे हैं, यानी वो अपना पेशा बदल रहे हैं, किसी और सेक्टर में जा रहे हैं। अब चलो ठीक है भाई, किसी को कृषि नहीं करनी है, किसी को एग्रीकल्चर नहीं करना है, तो लोग अपनी जॉब के अंदर मतलब कि या फिर कहें कि अपने इस सेक्टर को छोड़कर किसी और सेक्टर में जा रहे हैं। तो दिक्कत हमारे सामने ये आ रही है कि वो जिस सेक्टर में जा रहे हैं वो इनमें इनकी और दुर्दशा हो रही है। इनके पास जो वो पैसा जो आना चाहिए, जो कृषि से जो कमा रहे थे, ये ऐसा नहीं है कि कोई हाई वैल्यू एडेड सर्विस के अंदर जा रहे हो, ऐसी जॉब के अंदर जा रहे हो जो इनको और ज़्यादा कमाई देगी, ऐसा नहीं हो रहा। और यहाँ पर एक आंकड़ा जो है पता चल रहा है कि जो लोग हैं वो इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर जा रहे हैं, जैसे रेडी चाल, रेडी के लिए हो या ठेला के लिए, जो स्ट्रीट वेंडर हो गए, इस काम में लोग जो है वो ट्रांसफर हो रहे हैं, एक इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर ट्रांसफर हो रहे हैं, जो एक चिंता का विषय है भारत के लिए ऑब्वियसली। अब यहाँ पर कृषि के लिए जो लोग छोड़कर जा रहे हैं, एक जॉब यूनिक क्राइसिस हमारे सामने आ रहा है, तो उसको रोकने के लिए भारत सरकार को क्या-क्या उपाय करने चाहिए उस चीज को हम डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ जानेंगे कि लोगों का जो ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है वो किस सेक्टर में हो रहा है और आज की डेट में भारत में किस सेक्टर के अंदर ज्यादा जॉब जो है वो आ रही हैं और लोगों को क्या-क्या करना चाहिए अपनी जॉब पाने के लिए, या फिर जो लोग जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं तो उनको क्या-क्या अपने अंदर स्किल डेवलपमेंट करनी चाहिए ताकि उस जॉब को वो, उस जॉब की जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा कर सकें। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हाल ही में एक स्टडी हुई, उस स्टडी में पता चला कि जो एग्रीकल्चर है आज की डेट में, उस एग्रीकल्चर में बहुत कम जो लोग हैं वो कार्यरत हैं, यानी लगे हुए हैं। और जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, भाई ऑब्वियसली एग्रीकल्चर में पहले ज्यादा लोग होते थे, अब कम हो गए हैं, तो जो जो लोग यहाँ से निकलकर कहीं और गए हैं, जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है वो देखने को मिला है किसी और सेक्टर में बहुत ज्यादा कम। तो कहाँ गए ये लोग? ये लोग गए कंस्ट्रक्शंस में, ये लोग गए यहाँ पर इनफॉर्मल सेक्टर्स के अंदर। इनफॉर्मल सेक्टर जैसे मैंने आपको बताया, ठेला हो गए या रेडी हो गए या फिर स्ट्रीट वेंडर हो गए, तो ये इस सेक्टर में चले गए। तो यहाँ पर इनकी जो संख्या है, यहाँ लोगों की संख्या ज्यादा हो रही है। अब यहाँ पर आपके सामने जो ये कटिंग नजर आ रही है जिसमें इंडियन एक्सप्रेस की है, जिसमें बोला गया है India's Unique Jobs Crisis. आप यहाँ पर देखेंगे तो एक तरीके से जो बच्चे यहाँ पर दिखा हुआ है, students prepare for competitive exam on the bank of Ganga in Patna. तो आप देखिए कितने सारे बच्चे, देखिए दूर दूर तक आपको देखने को मिले कितने सारे बच्चे जो हैं वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम, कॉम्पिटिटिव एग्जाम बोले तो गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं ताकि इनको जॉब मिल सके। तो एक जॉब की कितनी मारामारी है भारत के अंदर। और एक तरीके से जो बच्चा गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपेयर कर रहा है वो एक, मैं एक एडवाइस है कि वो गवर्नमेंट जॉब पर ही पूर्ण रूप से आप मतलब कि डिपेंडेंट होके ना बैठे कि उसे गवर्नमेंट जॉब ही मिलेगी। अभी हाल ही में जैसे सरकार ने एक आंकड़ा प्रस्तुत किया, उसमें बोले गए 22 करोड़ फॉर्म भरे गए थे पिछले 8 सालों में, ये खुद गवर्नमेंट ने बोला है। और उन आठ बाईस लाख बाईस करोड़ लोगों में से सिर्फ 22 करोड़ लोग नहीं, 22 करोड़ फॉर्म है, इन 22 करोड़ फॉर्म में से सिर्फ 7.5 लाख, लगभग लगभग 7.5 लाख लोगों को जॉब मिली है। तो आप सोचकर देखिए बाकी लोगों का क्या हुआ। इतने 8 सालों में सिर्फ और सिर्फ इतना एम्प्लॉयमेंट, गवर्नमेंट भी इतना एम्प्लॉयमेंट आप लोगों को कहां से दे देगी, ये भी तो सोचना चाहिए। अरे वैकेंसी हजार निकलती है, उसके ऊपर कितने ज्यादा लोग जो हैं वो जॉब के लिए आ जाते हैं प्रिपेयर करने की। हाँ हमें जॉब, देखिए आपको ये चीज समझनी होगी, गवर्नमेंट जो है वो सरकार चाहे वो कोई भी हो, वो हर किसी को एम्प्लॉयमेंट नहीं दे सकती। हाँ गवर्नमेंट जॉब नहीं दे सकती, लेकिन गवर्नमेंट का ये काम बनता है कि वो भारत के अंदर एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट करे कि लोगों को गवर्नमेंट जॉब नहीं मिल रहा है, मिल नहीं पा रही है तो प्राइवेट जॉब उनको मिले, उनकी स्किल को भी इंप्रूवमेंट करे। तो ये जो एक जो है गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बनती है। खैर इसी चीज को हम बहुत अच्छे से डिटेल में कवर करने वाले हैं। अब पहले बात कर लेते हैं कृषि क्षेत्र में जो रोजगार है उसके बारे में। 1993 और 1994 में अगर मैं बात करूं, देश में जो कुल लेबर शक्ति हुआ करती थी, जो लेबर फोर्स हुआ करती थी, उसकी 62% जो है वो कृषि के अंदर हुआ करती थी। 1993 और 1994 के अंदर बात करते हैं। अब 1994 में, अब 1994 से लेकर अब तक की अगर मैं बात करूं तो ऑब्वियसली कमी आई है। तो यहां पर एक आंकड़ा हमारे सामने आता है, उस आंकड़े को प्रस्तुत किया national statistical office periodic labour force survey के द्वारा। उन्होंने बोला कि लगभग 6% जो है, 0.6% जो है वो कमी आई है 2004-5 में, और अगले जो 7 सालों में 9% की कमी आई, यानी 2004-5 के बाद जो अगले आने वाले जो 7 साल हैं उनके अंदर 9% की कमी आई। और फिर इन्होंने कहा ये जो 7 साल बीत जाएंगे, आगे के जो 7 साल होंगे उसमें भी कमी आती रहेगी। और आज की डेट की हाल अगर मैं आप लोगों को बताऊं, 1993 और 1994 से लेकर 2018-19 तक एग्रीकल्चर के अंदर जो भारत की जो वर्क फोर्स है कभी 61.9% हुआ करती थी, यानी 62% हुआ करती थी, आज वो घटकर 41.4 रह गई है। अब इतनी संख्या के अंदर ये जो लोग घटे हैं ये कहाँ गए? कंस्ट्रक्शंस के अंदर गए हैं, इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर गए हैं। तो एक सबसे बड़ा इशू हमारे सामने ये भी आता है। और भारत में रोजगार की जो एक प्रवृत्ति हमें देखने को मिल रही है, अभी देखिए रिवर्सल ऑफ ट्रेंड देखने को मिला अभी हाल ही में। ये किसका क्या मतलब होता है? अभी जैसे लोग जो है वो कृषि को छोड़कर किसी और सेक्टर में जा रहे थे, लेकिन अभी फिलहाल 2 सालों में ऐसा हमें देखने को मिला है कि लोग अपने काम को छोड़कर कृषि में जा रहे हैं। ऐसा क्यों हुआ? पिछले 2 सालों में ऐसा देखने को मिला है। वर्ष 2020-21 में कृषि में कार्यरत लोगों की हिस्सेदारी देखिए 44 से बढ़कर 45% हो गई।
अब यहाँ पर मुख्य रूप से क्यों हुआ? कोविड के कारण। कोविड के कारण आपको पता है कि बहुत सारे लोगों का काम बंद हुआ, लोग अपने गांव लौटे, गांव लौटे तो उन्होंने अपनी कृषि को ही देखना पड़ा, Agriculture Sector ही उनको मिला कि यहाँ पर रोजगार मिल जाएगा। तो यहाँ पर एक तरीके से अस्थायी कह सकते हैं इसको, हम ये नहीं कहेंगे कि गवर्नमेंट ने ऐसी कोई स्कीम चला दी होगी कि लोग जो है वो एग्रीकल्चर की तरफ ट्रांसफर हो गए, नहीं, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कोविड के कारण, क्योंकि आपको पता है कोविड के कारण कितना काम जो है वो लोगों का छूट गया था, कितने लोगों को नौकरी से हाथ धोना पड़ गया था, तो वो लोग जो है वो गाँव गए, गाँव गए तो उन्होंने अपने सामने एक ही तरीका था कि भैया Agriculture Sector में लग जाए। यहाँ पर एक तरीके से हमारे सामने आते हैं एक संरचनात्मक परिवर्तन, एक स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन। स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन देखिए, यहाँ तक कि पिछले तीन दशकों यानी तीस सालों की अगर मैं बात करूं या उससे अधिक समय की बात करूं, भारत में कृषि से जो लेबर इसका ट्रांसफर हमें देखने को मिला है वो ये योग्य नहीं कि जो जो इकोनॉमिस्ट हैं, जो अर्थशास्त्री ये कह सकें कि ये एक संरचनात्मक परिवर्तन है, यानी कि एक स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन। स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन का क्या मतलब होता है? देखिए, स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है कृषि से जो लेबर जो है वो ऐसी जगह पे ट्रांसफर हो रहा हो, उन क्षेत्र के अंदर जो ट्रांसफर हो रहा हो जहां पर विनिर्माण यानी मैन्युफैक्चरिंग, जो आधुनिक सेवाएं हैं यानी मॉडर्न सर्विसेज हैं, जो प्रोडक्शन है, हाई वैल्यू एडेड है, जो उनकी एवरेज इनकम है उसमें अधिक इनकम, मतलब कि जो इनकम है वो अधिक हुई हो, ऐसा शामिल हो। लेकिन वो इस सेक्टर के अंदर जो हमने कहा ना कि जो स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन है उसमें वो नहीं गए। वो कहाँ गए हैं? वो बल्कि मैंने आप लोगों को बताया ऐसे सेक्टर के अंदर गए हैं जो इनफॉर्मल है, जहां पर उनकी जॉब की कोई गारंटी नहीं है, या फिर बात करें उनकी इनकम जो है वो बढ़ नहीं रही बल्कि घटी ही है, तो ऐसे सेक्टर में गए हैं। हालांकि जो रोजगार है कृषि के साथ साथ जो विनिर्माण यानी कि जो खनन होता है ना, जो माइनिंग होती है, उसमें भी कम हुआ है रोजगार। कृषि में जो अधिक जो जनसंख्या थी, श्रम की जो अधिक जनसंख्या थी, बड़े पैमानों पर निर्माण और सेवाओं में समाहित किया जा रहा है। निर्माण यानी कि कंस्ट्रक्शन, सेवाएं, सर्विसेज, इसको भी मैं अभी आपके सामने डिस्कस करूंगा कि सर्विसेज की कौन सी बात कर रहे हैं। अभी हम बात करते हैं भारत के अंदर जो संरचनात्मक परिवर्तन की प्रक्रिया है वो हमारे देश में अभी जैसे कहें कि हुआ है, स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, कई लोग अपनी जॉब को छोड़कर कहीं अच्छी जॉब में भी गए हैं, लेकिन वो बहुत कम रहा है, वीक रहा है। कोविड के कारण आपने देखा अस्थायी रूप से जो काम थे वो बंद हुए। अब जो काम बंद हुए, लोग कृषि में बहुत कम गए हैं, तो ये हमें देखने को मिला है कि कृषि की तरफ भी इतने लोग नहीं गए जितना जाना चाहिए था, दूसरे सेक्टर के अंदर आवाजाही रही है। लेकिन वह अधिशेष यानी कि जो सरप्लस जो लेबर है, जो उच्च वर्धित मूल्यवर्धित जो जॉब है गैर कृषि गतिविधियों में, विशेष रूप से विनिर्माण, आधुनिक सेवाओं की ओर, उसकी तरफ नहीं बढ़ रहा है। जो एक हमारे देश में होना चाहिए ना कि नॉन फार्मिंग सेक्टर है, स्पेशली हम मैन्युफैक्चरिंग की, मॉडर्न सर्विसेज की बात करूं, उसमें नहीं जा रहा है। कहाँ जा रहा है? इनफॉर्मल सेक्टर में जा रहा है। और the labour force, the labour transfer is happening within the low productivity informal economy, जो ये बात बोली गई है।
अब सेवा क्षेत्र की जो मैं बात करूं, देखिए सेवा क्षेत्र जो भी मैंने आपको बताया ना, इनफॉर्मल सेक्टर हो गया और एक सेवा क्षेत्र में जा रहे हैं। सेवा क्षेत्र क्या है? देखिए सर्विसेज सेक्टर जिसको बोलते हैं, इसके अंदर आता है industries, information technology, business process outsourcing, telecommunication, finance, health care, education, public administration, ये सब आते हैं। लेकिन लोग इसके अंदर नहीं गए हैं, लोग दूसरी चीज के अंदर गए हैं जो इनसे रिलेटेड है। जैसे क्या, देखिए इन सब चीजों के लिए क्या क्या चाहिए, खाने की दुकानें चाहिए, छोटे भोजनालय चाहिए, छोटी खुदरा बिक्री दुकानें चाहिए, घरेलू मदद डोमेस्टिक हेल्प चाहिए, सैनिटेशन चाहिए, सुरक्षा स्टाफ चाहिए, परिवहन चाहिए। ये जो एक इनफॉर्मल सेक्टर है जो इस फॉर्मल सेक्टर से जुड़ा हुआ है, तो लोग यहाँ पर ट्रांसफर हो रहे हैं। तो ये बात बोली गई वो सर्विस सेक्टर में जा तो रहे हैं लेकिन इस चीज के अंदर वो जा रहे हैं, और यहाँ पर भी बहुत कम है वैसे देखा जाए तो। आज की डेट में भारत में जो जॉब है वो कहाँ बढ़ रही है, उस ट्रेंड को हम समझें तो देखिए 2020-22 के बीच भारत में टॉप 5 जो आईटी कंपनीज है वो कौन कौन सी है? टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज होगी, इन्फोसिस होगी, विप्रो होगी, एचसीएल होगी हमारे सामने, एचसीएल टेक्नोलॉजी होगी, टेक महिंद्रा होगी। अगर इनके संयुक्त कर्मचारियों को अगर मैं बात करूं 11 लाख से बढ़कर 15.69 लाख हो गई है। और यहां पर बात करिए, देखिए महामारी की अवधि में 4.14 लाख या फिर लगभग 36% की जो वृद्धि हुई है, जबकि कृषि को छोड़कर अधिकांश अन्य क्षेत्रों में जो नौकरी है, जो वेतन है, उनमें कमी आई है। देखिए कृषि में कोविड के कारण तो संख्या बढ़ी थी, यहाँ पर लोग गए थे, और या फिर कहीं की आईटी आईटी सेक्टर के अंदर लोग गए थे। बाकी इन दोनों सेक्टर को अगर छोड़ दूं तो बाकी के जो सेक्टर हैं उनके अंदर लोगों को नौकरियों से हाथ धोना पड़ा था, उनके वेतन में कमी चल रही थी। और इन पांच कंपनियों को अगर मैं मिला लूं, इनका जो रोजगार है, इनकी रोजगार की जो संख्या है जो ये हो गई है 15.69 लाख, अगर इनकी संख्या मिला लें जो भारतीय रेलवे के अंदर जो काम करने वाले लोग हैं और जो तीनों सेवाओं के अंदर जो काम करने वाले लोग हैं, तीनों सेवाएं जो सुरक्षा सेवाएं हैं, आर्मी जो हमारे साथ हमारे देश की हो गई, इन तीनों सेवाओं की अगर मैं बात करूं, इन टोटल की जो संख्या मैं निकालूं तो इनकी ज़्यादा संख्या निकलेगी। तो आईटी सेक्टर के अंदर इतने ज़्यादा लोग जो हैं वो एम्प्लॉयमेंट है यहाँ पर और ये दे रही हैं। देखिए अब ये इतना बूम क्यों आया आईटी सेक्टर के अंदर? देखिए आईटी सेक्टर के अंदर इतना बूम इसलिए आया क्योंकि हम जो सर्विसेज हैं वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं, हमारे सॉफ्टवेयर जो सेवाएं जो है वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं, और इन सॉफ्टवेयर सेवाओं में जो शुद्ध जो निर्यात है, जो एक्सपोर्ट हुआ है 2019-20 में 84.64 बिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर 2021 यानी 2021-22 में 109.54 अमेरिकी मतलब अमेरिकी यानी बिलियन डॉलर जो है यह आज की डेट में हो गया है। इतना ज़्यादा जो है हमारे देश के अंदर जो आईटी सेक्टर है वो बूम कर रहा है। अब बेरोजगारी पर अंकुश लगाने के लिए क्या क्या कर सकती है सरकार, क्या क्या किया जाना चाहिए? देखिए स्किल होनी चाहिए या स्किल इंप्रूवमेंट करनी चाहिए जो एग्रीकल्चर में जो लोग लगे हुए हैं, अब स्किलिंग करे गवर्नमेंट जो है यहाँ पर जो एग्रीकल्चर में जो लग, लोग लगे हुए हैं उनके यहाँ पर ऐसी ऐसी स्कीम लेकर आए ताकि जो लोग हैं एग्रीकल्चर की तरफ बढ़ावा मिले, कि एग्रीकल्चर में एम्प्लॉयमेंट वहाँ पर मिले। अब यहाँ पर कृषि क्षेत्र के अंदर जो स्किल है, जो एजुकेशन है, उसको बढ़ावा देने से दो तरीके के फायदे हमें देखने को मिलेंगे।
एक तो ये कि वहां पर जो लोग हैं कृषि क्षेत्र में काम कर पाएंगे अच्छे से। दूसरा ये कि आज कभी उनको अपना सेक्टर बदलना हुआ, वो कृषि नहीं करके किसी और सेक्टर में जाए तो वहां पर उसकी जॉब की तलाश में उसको ज़्यादा हेल्प मिल सके। दूसरी हमारे प्रमोटिंग लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज, ऐसे क्षेत्र को बढ़ावा देना चाहिए जहां पर जो लेबर की ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। कौन कौन से ऐसे सेक्टर हैं, जैसे चमड़ा हो गया, खाद्य यानी फूड प्रोसेसिंग होगी, लेदर इंडस्ट्री होगी, या लकड़ी यानी वुड मैन्युफैक्चरिंग होगी जो फर्नीचर बनाते हैं, टेक्सटाइल होगी जो टेक्सटाइल और वस्त्र। तो यहाँ पर जो लेबर फोर्स है इनको ज़्यादा बढ़ावा देना चाहिए। और ये कैसे किया जाएगा, क्योंकि इनके लिए एक विशेष पैकेज निकाला जाए तो यहाँ पर भी जॉब क्रिएशन हो सकती है। इसके अलावा उद्योगों का विकेंद्रीकरण यानी डिसेंट्रलाइजेशन कर दो इंडस्ट्रीज का। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है कि जो गवर्नमेंट ने अपनी एक पकड़ बना रखी है जो इंडस्ट्रीज हैं उनके ऊपर, उनके लाइसेंस इतनी आसानी से प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं या अपनी जो शेयर शेयर है जो अपना ज़्यादा रख रहे हैं तो उसको कम कर दिया जाए, प्राइवेट सेक्टर को यहाँ पर ज़्यादा आने दिया जाए ताकि जो लोग हैं यहाँ पर अधिक काम कर पाएँ। प्राइवेट सेक्टर यहाँ पर अगर इन्वॉल्वमेंट होगी तो यहाँ पर तो डिसेंट्रलाइजेशन करना चाहिए। साथ ही साथ डेवलपमेंट करना चाहिए रूरल एरिया का, जो ग्रामीण क्षेत्र है उनका, ताकि जो लोग ग्रामीण क्षेत्र से शहरी क्षेत्र में जा रहे हैं उनके अंदर वो कमी की जा सके, जिससे शहरी क्षेत्र के अंदर रोजगार का जो अवसर पैदा करने का दबाव कम हो सके। तो ये किया जाना चाहिए। अब सरकार के द्वारा क्या-क्या पहल की गई है? ऑब्वियसली सरकार के द्वारा काफ़ी सारी पहल की गई है। आजीविका और उद्यम के लिए सीमांत व्यक्तियों हेतु समर्थन, जिसे स्माइल कहा गया, ये एक योजना चलाई जा रही है। पीएम दक्ष योजना है, मनरेगा हमारे देश में चलाई जाती है, प्रधानमंत्री विकास योजना होगी, स्टार्टअप इंडिया योजना होगी। ऑब्वियसली भारत सरकार के द्वारा भी बहुत सारी पहल जो है वो चलाई जा रही हैं। अब बेरोजगारी के प्रकार क्या होते हैं ये भी जान लेते हैं। प्रच्छन्न बेरोजगारी होती है जिसे Disguised Unemployment बोला जाता है। एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें वास्तव में आवश्यकता से लोग, आवश्यकता से अधिक लोग जो है वो रोजगार को दिया गया। मतलब कि आपने ये एक तरीके का एरिया होता है, ये ज्यादातर कृषि के अंदर देखने को मिलता है कि ये एक खेत है, यहाँ पर कुछ लोगों की जरूरत है, माने कि पांच लोगों की जरूरत है और यहाँ पर लोग आए हुए हैं दस, तो ये जो एक्स्ट्रा पांच हैं इसको कहेंगे Unemployment, Disguised Unemployment, यानी प्रच्छन्न बेरोजगारी ये होती है। एक हमारे देश में होती है मौसमी बेरोजगारी। ये बेरोजगारी वर्ष के कुछ निश्चित मौसम के दौरान हमें देखने को मिलती है और खासकर ये खेतीहारी मजदूरों के पास वर्ष भर काफी कम काम होता है इस मौसम बेरोजगारी के कारण। संरचनात्मक बेरोजगारी, Structural Unemployment जिसको हम कहते हैं, इसका क्या मतलब हुआ कि भाई आपने डिग्री किसी और चीज की ले रखी है और मार्केट में या फिर कहें कि जो आज की डेट में जो इकोनॉमी है उसके अंदर जॉब जो है उसमें अलग तरीके की स्किल चाहिए, तो एक Structural Unemployment हमें देखने को वहां मिल जाता है। फिर एक चक्रीय बेरोजगारी जिसे Cyclical Unemployment बोला जाता है, ये मतलब कि तब आता है जब मंदी आ गई हो, तो मार्केट में मंदी आ गई तो यहाँ पर Unemployment जनरेट हो गया, लेकिन आने वाले टाइम में जो विकास है या फिर आर्थिक विकास हुआ और जिससे जो है बेरोजगारी कम हुई, जहाँ पर रोजगार मिलना स्टार्ट हो गया। एक तकनीकी यानी Technological Unemployment होता है जिससे टेक्नोलॉजी जो चेंज हुई, लोगों ने अपनी टेक्नोलॉजी चेंज नहीं की तो भैया वहां पर बेरोजगारी आ गई।
एक घर्षण बेरोजगारी जिसे फ्रिक्शनल Unemployment कहते हैं, मतलब इसका क्या मतलब होता है, एक व्यक्ति अपनी जॉब छोड़ के बैठा है, वो दूसरी जॉब के अंदर जा रहा है, तो इसमें जो जाने वाला जो ये टाइम है इसको बोला जाता है फ्रिक्शनल बेरोजगारी यानी फ्रिक्शनल Unemployment. एक आता है वल्नरेबल Unemployment होता है। इसका ये मतलब हुआ कि लोग बिना उचित नौकरी अनुबंध के अनौपचारिक यानी इनफॉर्मल सेक्टर में काम कर रहे हैं, इस प्रकार के लिए कोई कानूनी सुरक्षा नहीं है और इन व्यक्तियों को बेरोजगार ही माना जाता है क्योंकि इनका कोई रिकॉर्ड हमारे पास नहीं होता, गवर्नमेंट के पास नहीं होता, तो ये एक तरीके की बेरोजगारी होती है। तो उम्मीद करता हूँ कि जो आज का जो लेक्चर है Unemployment से रिलेटेड, जो कृषि क्षेत्र के अंदर Unemployment हो रहा है उसको गवर्नमेंट कैसे दूर कर सकती है और कैसे स्किल डेवलपमेंट को स्किल आगे कर सकती है, लोगों की इंप्रूव कर सकती है ताकि वहां पर कृषि क्षेत्र के अंदर भी Employment जनरेट किया जा सके। वीडियो पसंद आई तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता चुका हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो कुछ ज़्यादा ही पसंद आई है तो बेशक इसको शेयर करें, वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this.